अब ये पुल गिरने की बात एक जो हादसा जो हुआ है,
हम्म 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 हम्म।
इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होंगी जिसके कारण इस पुल के बनने में, उसके रख रखाव में, उसकी तकनीकी जो जो स्ट्रक्चर है, उसमें कुछ ना कुछ बेसिक फॉल्ट होगा तभी ऐसा हो सकता। आप जैसे बोलते हैं भ्रष्टाचार जो है, जो धीरे धीरे सामने आने लगता है। तो शायद ये पुल जो है भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया।
अगुवानी घाट में जो पुल गिरी है उसके बाद राजनीतिक दलों के साथ साथ सामाजिक स्तर के जो बुद्धिजीवी है उनका भी राय है। आप एज अगर बात करें एज ए बुद्धिजीवी एज ए एक नागरिक रूप में आप क्या सोचते हैं?
देखिए, नागरिक के रूप में एक सबसे अजीब सी बात कहिए कि जब गिरता है कोई तो लोग उसकी, उसके पीछे लग जाते हैं और जब उठता है तो लोग उस पर ध्यान नहीं देते हैं।
जी। हम्म हम्म, जी। जी।
अब ये पुल गिरने की बात एक जो हादसा जो हुआ है,
हम्म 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 हम्म।
इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होंगी जिसके कारण इस पुल के बनने में, उसके रख रखाव में, उसकी तकनीकी जो जो स्ट्रक्चर है, उसमें कुछ ना कुछ बेसिक फॉल्ट होगा तभी ऐसा हो सकता है।
ऐसा क्यों कहा जा रहा है जो काफ़ी दिनों से एक ही कंपनी को लगातार टेंडर दी जा रही है? क्या आप इसके लिए अगर हम बात करें नीतीश कुमार जी की सरकार की तो रोड, सड़क, पुल, पुलिया इन तमाम चीज़ों के लिए जानी जाती है, लेकिन इस तरह की चीज़ें होना, अगर एक पुल ताश के पत्ते की तरह भरभरा के गिर पड़े, ये देश ही नहीं विदेशों में इनकी गूंज है, गूंज रही है। कई लोग हैं जो संपर्क में, जो हमारे चैनल देखने के बाद मैसेज कर रहे हैं कि बिहार में कहाँ ऐसा हुआ है।
बिल्कुल, इस तरह के वाक्यांश तो बहुत रेयर होते हैं क्योंकि आप देखिए कि सरकार एक ऐसी तंत्र है जहाँ पर वो बहुत चुन के अपने अफसर्स, अपने इंजीनियर्स को बहाल करती है और जिस कंपनी को ठेका देती है उस कंपनी के पीछे आर एन डी किया हुआ रहता है कि ये कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, ये कंपनी किस तरह का काम कर रही है। अब धीरे धीरे क्या होता है कि एक कंपनी से अगर आप बहुत दिन तक काम कराते हैं तो उसे सरकार में लोगों के बीच जो तालमेल है वो इतना गहरा होता चला जाता है कि धीरे धीरे सामान की गुणवत्ता जो है वो ख़त्म हो जाती है और आप जैसे बोलते हैं भ्रष्टाचार जो है, जो धीरे धीरे सामने आने लगता है। तो शायद ये पुल जो है भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया।
ऐसे में क्या जो विपक्ष में बैठे लोग हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास हो या फिर पशुपति पारस की पार्टी हो या फिर बीजेपी हो, इन लोगों को कैसे आंदोलन करना चाहिए ताकि सरकार की जो
देखिए, विपक्ष का जो रोल होता है वो हमेशा एक सजग विपक्ष का रोल होना चाहिए कि सरकार की जो भी चीज़ें सरकार समाज के लिए कर रही है, उस पर एक वॉचडॉग की तरह काम किया जाता है।
हम्म। हम्म हम्म
और जिस समय ये पुल बन रहा था उस समय उसके क्वालिटी, उसके सामान, उसकी जो बनावट है, उसके बारे में जनता को, वहाँ के एमपी को, वहाँ के एमएलए को पता होना चाहिए कि हमारे एरिया में अगर कोई पुल बन रहा है।
हम्म। हालाँकि डॉक्टर संजीव है जो उनको विधानसभा में उन्होंने उठाया था, उन्होंने कहा था ये पुल गिर जाएगी।
बिल्कुल, उनके बातों को शायद नज़रअंदाज किया गया।
हम्म
कहीं ना कहीं उन जो कंपनी ने ये चीज़ें जो शुरू की थी, उनको ऐसा लगा होगा कि मैं इस बात को संभाल लूँगा या धीरे धीरे ये बात संभल जाएगी, लेकिन इतना बड़ा स्ट्रक्चर को में अगर कोई भी फॉल्ट आता है तो उसको तुरंत रेक्टिफाई करना बहुत ज़रूरी।
हम्म Chirag पासवान को लेकर क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि एक वो भी बिहार में तमाम जगह घूमते रहते हैं, तो आपका सलाह क्या रहेगा?
बिल्कुल, उन माने उस तरह के जो भी हमारे लीडर्स हैं, जैसे चिरा Chirag जो हैं या तेजस्वी हैं, हमारे जो नए युग के लीडर हैं।
कौन कौन? तेजस्वी जी तो वही सरकार सरकार के मंत्री हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन एक टेक्निकल टीम होना बहुत ज़रूरी होता है।
हाँ हाँ।
एक सरकार की एक टेक्निकल टीम हो, होनी चाहिए जो सरकार से अलग लोगों को उसमें इन्वॉल्व करना चाहिए, जो उसकी थर्ड पार्टी, जो हम लोग बोलते हैं कि थर्ड पार्टी जो किसी भी गुणवत्ता को चेक करती है, तो वो सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग बिल्कुल जाना चाहिए और जाके पता करना चाहिए, देखना चाहिए और पुल गिरने के पहले भी जाना चाहिए।
Chirag पासवान को वहाँ जाना चाहिए।
अगर कोई कंस्ट्रक्शन या कुछ भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं तो हमारे नेता और और जो हमारे एमएलए हैं या एमपी हैं, उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि उस सारे चीज़ों की जानकारी, उसकी गुणवत्ता को देख रेख करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। नौकरशाह के लिए क्या मैसेज है इन तरह की घटना होने के बाद जो आई अधिकारी हैं, क्योंकि पॉलिटिकल में तो उन पर अभी सवाल उठाए जा रहे हैं।
देखिए, नौकरशाह जो हैं, ये लोग एक दूसरे पर लिपापोती करेंगे, इनको ब्लेम करेंगे, वो उसको ब्लेम करेगा, नतीजा कुछ निकलने वाला है नहीं। ले दे के एक दो जो कंपनीज़ है उस पर उन लोग आ, सारा ठीकरा फोड़ देंगे और अपनी जो चीज़ें हैं अपनी कुर्सी बचाने में लगे रहते हैं।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।